दोस्तों, हमारे बहुत से किसान भाई ऐसे हैं जो गेहूं कटाई के बाद गन्ना बोते हैं या किसी और वजह से गन्ना लेट बोते हैं और हमारे बहुत से किसान भाई ऐसे हैं, या तो वो अप्रैल के लास्ट में गन्ना बोते हैं या मई में भी गन्ना बोते हैं और वो गन्ना बोने में काफ़ी लेट हो जाते हैं, जिसके कारण गन्ने का जो विकास है वो ठीक से नहीं हो पाता है। पहले हमारे पास एक ऐसी वैरायटी थी, चाहे हम उसे अगैती में बोलें या ज़्यादा पिछैती में बोलें, तब भी वो वैरायटी हो जाती थी। वो था गन्ना सी ओ जीरो दो सौ अड़तीस। वो बहुत अच्छी, बहुत शानदार वैरायटी थी जो लेट बोने पर भी अच्छा उत्पादन देती थी। तो दोस्तों, थी से मेरा मतलब है कब ये वैरायटी फेल होने के कगार पर है। इसमें रेड रोट आने लगा है, पोका विंग ज़्यादा आने लगा है और इसके साथ साथ जो टॉप बोरर जैसी जो बीमारियां हैं वो भी इसमें अन्य गन्ने की तुलना में ज़्यादा आने लगे हैं। अर्थात ये वैरायटी है ये फेल होने वाली है और बहुत सी जगह तो फेल हो चुकी है और खेत के खेत सूखने लगे हैं। तो दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी वैरायटी लेकर आए हैं जो आप गेहूं कटाई के बाद या किसी और वजह से आप ज़्यादा लेट हो जाते हैं और यदि आप अप्रैल के लास्ट में या मई में भी आप गन्ने की बुआई करते हैं तो ये गन्ना बहुत तेज़ी से विकास करेगा और ये बहुत जल्दी विकास करेगा और इसकी लंबाई अच्छी बढ़ेगी और इसकी मोटाई भी अच्छी होगी और कुल मिलाकर इसका जो पैदावार है वो आपको ज़्यादा मिलेगी और इसकी रिकवरी भी अच्छी है। तो दोस्तों, शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध करेंगे, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें। और दोस्तों, यदि आप पहले सब्सक्राइब कर चुके हैं तो आप वीडियो को लाइक कर दोस्तों में शेयर करें ताकि हमारे दूसरे किसान भाई इससे लाभ उठा सकें। तो दोस्तों, ये जो वैरायटी है वो है पंद्रह जीरो तेईस। ये बहुत शानदार वैरायटी है। इसकी लंबाई भी अच्छी होती है, इसकी मोटाई बहुत शानदार है, इसकी पत्तियां अच्छी लंबी और चौड़ी और हरी होती हैं और इसमें जो फोटोसिंथेसिस क्रिया है वो तेज़ होती है और हमारे जो पौधे हैं वो भोजन बहुत तेज़ी से बढ़ाते हैं और वो जो अपनी लंबाई है और जो अपना विकास है वो काफ़ी तेज़ी से करते हैं। और इसीलिए इस गन्ने का जो विकास है, ये जो गन्ना तैयार होता है बहुत कम समय में तैयार हो जाता है। अर्थात यदि हम इसे मई में भी बोते हैं तो हमारा जो गन्ना है वो जल्दी समय पर आ जाता है। कुल मिलाकर हमें जो गन्ना जो उत्पादन देता है ये वैरायटी वो ज़्यादा देती है और इससे हमें बोने से काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। और ख़ास तौर से जो किसान हमारे हैं जो गेहूं कटाई के बाद बोते हैं ज़्यादा लेट, उनके लिए तो ये बहुत ही लाभकारी वैरायटी है। तो दोस्तों, अब इस वैरायटी के बारे में जो ख़ास ख़ास बातें हैं वो आपको बताते हैं कि इसकी जो गन्ने की जो लंबाई है वो काफ़ी अच्छी है और इसकी जो मोटाई है वो काफ़ी बढ़िया है और इसकी गन्ने की जो पोरियाँ हैं, इसकी जो पोरियों की लंबाई है ये अच्छी होती है, अर्थात इसकी पोरियाँ लंबी होती हैं और कुल मिलाकर इसकी जो लंबाई है बहुत तेज़ी से बढ़ती है।
और दोस्तों, ये गन्ना थोड़ा मुलायम होता है और जो हमारे जूस बेचने वाले हैं उनके लिए तो ये गन्ना बहुत शानदार है, क्योंकि दोस्तों इसमें रस की मात्रा, जूस की मात्रा ज़्यादा होती है और जूस की मात्रा के साथ साथ जो इसमें रिकवरी है चीनी की वो ज़्यादा होती है और अर्थात इसमें मिठास ज़्यादा होती है। तो इस गन्ने की पैदावार के साथ साथ रिकवरी भी अच्छी है। इसे शुगर मिल भी काफ़ी फ़ायदेमंद साबित करेंगे, अर्थात हमारे किसानों का गन्ना इस गन्ने को ये फैक्ट्रियां हैं और जो शुगर मिल हैं वो अच्छे से खरीदेंगी। और दोस्तों इसके साथ साथ इसमें थोड़ी कमी भी है, वो आपको बता देते हैं कि इसकी जो लंबाई है वो ज़्यादा बढ़ जाती है और ये सॉफ्ट होने की वजह से इसकी जो लॉजिंग की समस्या है, अर्थात जब इसकी लंबाई ज़्यादा बढ़ जाती है तो इसके गिरने की आशंका रहती है। तो इसकी जो हमें व्यवस्था करनी है वो बंधाई की व्यवस्था करनी है, हमें समय से इसकी बंधाई करानी है और हमें नीचे से लेकर ऊपर तक करीब तीन बंधाई हमें करानी है, तब हमारा ये गन्ना गिरने से बच सकेगा। और इसके साथ साथ जो ज़्यादा जल भराव के एरिए हैं, अर्थात जहाँ पानी की समस्या रहती है, पानी थोड़ा खड़ा रहता है, तो उन क्षेत्रों के लिए वैरायटी नहीं है क्योंकि इसमें गिरने की समस्या है। और इसके साथ साथ जो हमारे इलाके ऐसे हैं जहाँ जंगली जानवर ज़्यादा रहते हैं, जैसे सियार हैं, गीदड़ होते हैं या जंगली सुअर होते हैं, तो ये सॉफ्ट होने के कारण इसको हमारे जो जंगली जानवर हैं वो इसे नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो ऐसे इलाकों में बोने से हमारे किसान भाई बचें, तो उसके लिए कोई दूसरी वैरायटी बोएं और इस प्रकार इस वैरायटी को बोकर आप ज़्यादा लाभ कमा सकते हैं। क्योंकि दोस्तों कुछ वैरायटियाँ ऐसी हैं जो काफ़ी लंबे समय में तैयार होती हैं, उनकी अपेक्षा ये वैरायटी कम समय में तैयार होती है। और इसकी एक बड़ी और ख़ासियत है कि इसमें जो रिकवरी की मात्रा है वो जल्दी तैयार होती है और लंबे बने समय तक ये बनी रहती है। अर्थात यदि हम अक्टूबर में भी गन्ने की कटाई करें तो इसमें चीनी की मात्रा या गुड़ की मात्रा ज़्यादा आती है। और यदि हम बात करें लेट से लेट तो अप्रैल में, मई में भी यदि हम गन्ने की कटाई करते हैं तो इसमें रिकवरी की मात्रा अच्छी आती है। अर्थात ज़्यादा तापमान, ज़्यादा गर्मी होने के कारण भी इसकी रिकवरी ज़्यादा कम नहीं हो पाती है। तो दोस्तों इस वैरायटी को बोकर आप लाभ कमा सकते हैं। और आज की वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में कोई नया टॉपिक लेकर फिर मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।